हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने चैनल पे Cricket Aura by Ashish Rathi. और आज मैं आपको बताने वाला हूँ गाइस PRACTICE, PROCESS और PUNISHMENT के बारे में। ये क्या है, आप टाइटल सोच सोच के ये टाइटल ऐसे ही क्वेश्चन मार्क दे दिया मैंने, ये क्या है एक्चुअल में, मैं इसके बारे में क्यों बात करने वाला हूँ, ये आपको कहाँ अफेक्ट करेगा। ये साइकोलॉजी माइंडसेट का पार्ट है गाइस। इसको आप कांस्टेंट बिलीफ सिस्टम डेवलपमेंट में मदद करेगा, कांस्टेंट माइंडसेट, तगड़ा माइंडसेट मेंटेन करने में मदद करेगा, एक क्या बोलते हैं तो कॉन्फिडेंस लेवल मेंटेन करने में मदद करेगा। फेयर ऑफ फेलियर जिसको आता है, वो इंस्टिंक्ट जो रहता है, वो फेयर ऑफ फेलियर का आना वो भी इसमें कम होगा अगर आप ये माइंडसेट से फॉलो करोगे, ये PROCESS को फॉलो करोगे तो। आइए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि PROCESS, अब मैं PROCESS की क्यों बात कर रहा हूँ और यहाँ PRACTICE में PROCESS आई, PROCESS में PUNISHMENT आई। क्या होता है गाइस कि अब जैसे मैं जब से बचपन से खेलते आया हूँ तो बहुत सारे बार क्या हुआ है कि कोचेस अब बैटिंग कर रहे हैं, नेट्स में बैटिंग कर रहे हैं, छक्का मारते हो तो आउट हो गए, आउट हुए बाहर निकल, आउट हुए बाहर निकल। क्या हुआ, PUNISHMENT हो गई एक तरह से, ठीक है, PUNISHMENT हो गई, आउट हुए बाहर निकल। अपन PRACTICE क्यों कर रहे हैं नेट्स में, क्योंकि अपने को छक्के कंटिन्यूसली मारने, PUNISHMENT हो गई अगर, तो वो क्या होता है, धीरे धीरे फेयर ऑफ फेलियर इंस्टिंक्ट में आपके डेवलप होता है। फेयर ऑफ फेलियर, फेयर क्यों आता है, क्योंकि आपको PUNISHMENT मिल गई, आपको बैटिंग कम मिली है। वही बॉलिंग में भी अगर आपने छक्के खा लिए तो वो भी एक फेयर ऑफ फेलियर में आता है। तो जो अब जैसे बैटिंग मैच शुरू है, जनरली ये एग्जांपल मैं बचपन से ये चीज़ें बचपन से देखते आया हूँ। मैच शुरू है, अगर मैच में कोई बॉलर ने छक्के खा लिए तो उसको गाजा पड़ने लगती है, ठीक है। बैट्समैन जल्दी आउट हो गया तो उसकी लायकी निकालते हैं, ठीक है। ये क्या होता है, इसमें आपको जनरली PROCESS पे ध्यान नहीं दे रहे, फेयर ऑफ फेलियर पे। ये 90% लोग ऐसा ही करते हैं, ये कल्चर बिल्डअप हो गया है फेयर ऑफ फेलियर। आपको कहाँ ध्यान देना है पर्सनली, आपको अपने सराउंडिंग में ऐसा माहौल नहीं बनने देना है, और सराउंडिंग में और खुद के साथ खुद को आपको उससे एसोसिएट नहीं करना है। आपको कहाँ ध्यान देना है, PROCESS पे ध्यान देना है। आपकी PUNISHMENT का है PROCESS पे। ऐसा कोई बैट्समैन नहीं है जिसने ज़ीरो नहीं बनाया। सचिन तेंदुलकर ने ज़ीरो बनाया, ज़ीरो पे आउट हुए, बहुत बार हुए। विराट कोहली ज़ीरो पे आउट हुए। कोई भी बैट्समैन नहीं है जो ज़ीरो पे आउट नहीं हुआ है, ठीक है। और बॉलर, ऐसा कोई बॉलर नहीं है जो 20 रन से ज़्यादा की ओवर नहीं दिया है। हर बॉलर ने, जो भी अच्छे बॉलर है, टॉप क्वालिटी के बॉलर आप निकाल लीजिए जिन्होंने कभी ना कभी 20 रन की ओवर खाई है। तो ऐसा नहीं है कि उनको मार नहीं पड़ती है बॉलर को, बहुत अच्छे है इसलिए, ये कभी नहीं है, क्योंकि रिजल्ट हमेशा कांस्टेंट नहीं रह सकते, कभी नहीं रहेंगे, ठीक है। PROCESS हमेशा कांस्टेंट रह सकती है। अगर आप रिजल्ट से एसोसिएट करोगे खुद को तो आपका बिलीफ सिस्टम भी कभी कांस्टेंट नहीं रहेगा।
आप डे टू डे लाइफ में जो भी आप डे टू डे लाइफ में कर रहे हो, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप गाड़ी चला रहे हो, अगर आप ये माइंडसेट से चला रहे हो कि एक्सीडेंट नहीं होना चाहिए इसलिए ध्यान से चलाओ, एक्सीडेंट नहीं होना चाहिए इसलिए ध्यान से चलाओ, वही आप अलर्ट होके चला रहे हो, ठीक है, ध्यान से चलाना ये नॉर्मल में एटीट्यूड में ला रहे हो, दो एक ही चीज़ है, एक ही चीज़ कर रहे हो आप, पर कर दो अलग तरीके से रह रहे हो, माइंड को अलग इंस्ट्रक्शन दे के कर रहे हो। देखिए सिंपल सी चीज़ है, आप गाड़ी चला रहे हो, ध्यान से चला रहे हो दोनों बार, पर एक बार क्या बोल रहे हो आपको माइंड को कि एक्सीडेंट नहीं होना चाहिए इसलिए चला रहा है, फेयर ऑफ फेलियर। वही अगर आपने वो एटीट्यूड में ही लाया अलर्टनेस कि नहीं ध्यान से करना है, ध्यान से करना है, तो ऑटोमेटिकली वो आपका एटीट्यूड बन जाता है, वो माइंडसेट बन जाता है, PROCESS ओरिएंटेड रहते हैं वो आप फेयर ऑफ फेलियर से नहीं जज करते हैं। जैसे बैटिंग कर रहे हो, अगर बैटिंग में आप कंटिन्यूसली बोलते रहे कि आउट नहीं होना है, आउट नहीं होना है, नहीं, वो नेचुरल होने को होना, वो इंस्टिंक्ट बनने को ना, आउट नहीं होना है, आपको आउट होना नहीं है, ये PROCESS से नहीं जाना है, ये माइंडसेट से नहीं जाना है, आपको अलर्ट रहना है, आपको बॉल पूरे मेरिट पे खेल के देखना है, खेलते हुए करना है मेरिट पे पूरा। तो ये PROCESS बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस। PROCESS में PUNISHMENT दीजिए आप। अगर मैंने देखा है कि मैच में या सॉरी नेट्स में अगर बैटिंग कर रहे हैं एज अ कोच, मेरे जो एकेडमी है और मेरे जो स्टूडेंट्स है, मेरे जो कलीग है, मैं उनमें ये फेयर ऑफ फेलियर कभी नहीं डालता हूँ, क्योंकि मेरे को जब आपको किलर इंस्टिंक्ट बना, लॉन्गर टर्म तक आपका बिलीफ सिस्टम स्ट्रॉन्ग करना है ना, तो फेयर ऑफ फेलियर कभी नहीं रहना चाहिए कि आउट हो गया चल बाहर निकल, आउट हुआ तो चल बाहर निकल। ये मेरे एकेडमी में नहीं होता है, यही मेरी एकेडमी अलग है दूसरों से। जब फील्डिंग कर रहे हैं, मैंने ये देखा है फील्डिंग करते वक्त कि फील्डिंग कर रहे हैं, कैच छूटा, कैच छूटा तो पुशअप मारो। पुशअप मारने से आपको फायदा है ज़रूर, जैसे कि मैंने बोला गाड़ी चलाना ध्यान से, ये आपको फायदा है, पुशअप मारने का फायदा है, पर आप क्या कर रहे हो, कैच छूटा, फील्डिंग PRACTICE में कैच छूटा, PUNISHMENT के तौर पे कर रहे हो। PUNISHMENT के तौर पे अगर आपने करने लग गए तो ऑटोमेटिकली आपको वो हमेशा ध्यान में रहता है, वो धीरे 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 सबकॉन्शियस माइंड में, बिलीफ सिस्टम में इतना स्ट्रांग हो जाता है, फेयर ऑफ फेलियर आ जाता है, फेयर ऑफ फेलियर हमेशा रहता है। तो जब आप सबसे इंपॉर्टेंट जब फेयरलेस रहते हो, वो इंस्टिंक्ट नहीं बनने देते हो, तो ये जब कैचेस छूटे उसमें आपको PUNISHMENT नहीं, आपको अगर PUNISHMENT चाहिए, जैसे PROCESS पे PUNISHMENT देना, हमेशा ध्यान रखना कि आपकी PROCESS गलत हुई तो PUNISHMENT. कैचिंग अपन PRACTICE इसलिए कर रहे हैं ना क्योंकि अपने को कैच नहीं छोड़ना है। मैच में आप कैच छोड़ देते हो, समझ लो आपने मैच में कैच छोड़ दी, प्लेयर्स गाली मारते हैं, ठीक है, प्लेयर अपने टीममेट्स क्लब के मेंबर्स है वो गाली मारते हैं, उसके वजह से क्या होता है, आप क्या करते हो कि आप जाके वापस जब बॉलिंग करने जाते हो या बैटिंग करने जाते हो तो वो पास्ट आपके माइंड में चलते रहता है। क्यों होता है ये? क्योंकि आप उसको एसोसिएट किए हो। जब ऐसा कल्चर बिल्ड होगा टीम में कि नहीं भाई ये बंदा रेगुलर आता है, PRACTICE करता है, कैचेस बहुत अच्छी पकड़ता है, मैच में ड्रॉप हुई है, मैं रिजल्ट है, वो रिजल्ट है, वो PROCESS नहीं है। ये PROCESS क्या सही है कि वो अगर समझ लो PRACTICE सेशन है, फिटनेस सेशन है, कैचिंग सेशन है, तो वो कितने ईमानदारी से कर रहा है, वो रेगुलरली क्लब मेंबर्स को दिखता है कि नहीं ईमानदारी से कर रहा है, सब कर रहा है, बढ़िया कर रहा है। ये मैच में होना ही है, मैच में जीरो पे भी बैट्समैन आउट होना है, बॉलर को रन भी पड़ने हैं और कैचेस भी ड्रॉप होने हैं। कितना भी अच्छा प्लेयर ले लो, विराट कोहली ले लो, बहुत कैचेस ड्रॉप होते हैं, होते ही है, आप इसको डिनाई नहीं कर सकते फैक्ट को। तो आपको कहाँ ध्यान देना है कि अगर मेरी कैच ड्रॉप हुई, PROCESS क्या है कि मैं जाके उसकी वापस 50-100 बॉल PRACTICE करूँ, ना ही उसको एसोसिएट कर लूँ कि यार मैंने कैच ड्रॉप कर दी या मैं जीरो पे आउट हो गया। जीरो पे आउट हुआ, इंट्रोस्पेक्ट करना है, इंट्रोस्पेक्ट करना है कि क्या PRACTICE, मतलब कैसे आउट हुआ है, और जाके उसको PROCESS में कन्वर्ट करना है कि ये इसके लिए ये PRACTICE ज़रूरी है, एनालिसिस करके वो PRACTICE करना है। जब आप ये रिजल्ट ओरिएंटेड रहेंगे कि जीरो पे आउट हो गया, जीरो पे आउट हो गया, तो आपका माइंड वैसे ही वर्क करना शुरू होगा। धीरे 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 क्या होगा, आप कांस्टेंट कभी नहीं रह सकते क्योंकि रिजल्ट हमेशा कांस्टेंट नहीं है, ठीक है। 100 बनाओगे जब बहुत एक्साइटेड हूँ मैंने 100 बनाए, और जब फेलियर आएगा तो वो फेलियर भी ऐसा ही रहेगा, जीरो पे आउट है तो बहुत बुरा लगेगा, ठीक है। एक दिन बहुत आप टॉप पे रहोगे, पेपर में नाम आएगा, ये आएगा कंटिन्यूसली, और एक दिन आप कोई पूछेगा नहीं आपको, टीम से भी बाहर हो चुके होंगे, तो तब आपका ये जो बिलीफ सिस्टम है तब काम आएगा, तब constant belief system longer term तक काम आता है। तो इसलिए हमेशा ध्यान रखिए कि PROCESS में PUNISHMENT दीजिए कि अगर आपको टाइमिंग है कि टाइमिंग आपको पता है कि PRACTICE का ये है, फिटनेस का ये है, जिम करना है, वर्कआउट करना है, कैचिंग करनी है, इतने बॉल, बैटिंग करनी है, ऐसे बैटिंग करनी है, कंटिन्यूसली इंप्रूवमेंट क्या क्या करनी है, लर्निंग एटीट्यूड, ये PROCESS का पार्ट है। कंटिन्यूसली लर्न कर रहे हो क्या, कंटिन्यूसली नई चीज़ें सीख रहे हो क्या, PROCESS का पार्ट है। इस पर अगर आप ध्यान दोगे और ये अगर नहीं किए तो आप कहाँ कहीं ना कहीं आप अपने आप से, आप अपने आप को क्रिकेटर के तौर पे तो इंसाफ नहीं कर रहे हो, एज अ ह्यूमन बीइंग भी इंसाफ नहीं कर रहे हो, क्योंकि ये क्रिकेट सिर्फ क्रिकेट नहीं सिखाता, क्रिकेट के अलावा बहुत कुछ सिखाता है। तो लाइफ में भी PROCESS ओरिएंटेड रहिए, PROCESS में PUNISHMENT दीजिए, रिजल्ट में कुछ भी हो सकता है, रिजल्ट अपने अगेंस्ट में भी जा सकता है, अपने खिलाफ भी जा सकता है, ठीक है। तो इसका ध्यान दीजिए। फिलहाल के लिए इतना ही गाइज। I hope ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और आपके कमेंट्स क्यूरीज आन दीजिए, जो जो आपको लगता है माइंडसेट रिगार्डिंग जो भी प्रॉब्लम्स आप फेस कर रहे हो, विजुअलाइजेशन के थ्रू भी बहुत सारी इंप्रूवमेंट होती है। विजुअलाइजेशन अगर आपको चार्ट बनाना है तो वो भी हम कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें जुड़ी है गाइस कि ये एकदम से नहीं होगा, धीरे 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 आपको डे टू डे लाइफ में, आपके जो लाइफ में भी ये सेट करना है और क्रिकेट खेलते हो तो करना ही करना है। तो ये धीरे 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 आपका माइंडसेट वैसे वर्क होगा और एकदम तगड़ा माइंडसेट बनेगा, जो पॉजिटिव एक कांस्टेंट लेवल पे कॉन्फिडेंस रहेगा। तो ये बहुत ज़रूरी है। फिलहाल के लिए इतना ही। Till the next time, love you all.